हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे google play store की एक एरर के बारे में, जिसमें आप किसी भी ऐप को इंस्टॉल नहीं कर पा रहे होंगे अपने मोबाइल में। उस एरर का नाम है please open my app to stabilise connection with the server. इस एरर को देखते हैं कैसे हम अपने मोबाइल से हटा सकते हैं और किसी भी ऐप को अपने मोबाइल में कैसे इंस्टॉल करें। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले प्रॉब्लम देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। सब जब भी आप, आप किसी play store से कोई ऐप इंस्टॉल करते हैं तो आपको एक एरर देखने को मिलता है, जो कि मैं अभी दिखाता हूँ। जैसे कि मैं ये एप्लीकेशन है, इसको अगर मैं इंस्टॉल करता हूँ तो आपको नीचे एक एरर दिखेगा, please open my app to stabilize the connection with the server. तो इस ऐप, इस एरर को कैसे हम रिमूव कर सकते हैं या फिक्स कर सकते हैं, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे या तो आप सर्च कर सकते हो ऐप, ऐप्स में जाना है, या आप सिंपली यहाँ पर अपने जो मेन्यू बने हुए हैं इसमें सर्च करना है ऐप्स। ऐप्स आपके मोबाइल में ऐप्स मैनेजमेंट के नाम से भी हो सकता है। इसमें जाना है मैनेज ऐप में। मैनेज ऐप में जाने के बाद यहाँ पे हमको सर्च करना है Google Play Store. Google Play Store अगर आप ऊपर सर्च बार नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पे ऐसे स्क्रॉल करके देख सकते हो, ये रहा google play store. यहाँ पे हमको अपने जो क्लियर कैसे और डेटा है इसको स्टो, स्टोरेज को भी इरेज करना है। जैसे कि ये स्टोरेज है, इसको क्लियर डेटा कर देना है और क्लियर कैसे करना है ओके कर देंगे, और क्लियर ऑल डेटा भी कर देना है, ओके। उसके बाद आपको अपना एंड्रॉयड फ़ोन को अपडेट कर लेना है। अगर आपका अपडेट है, अभी देखो मेरे में कोई अपडेट नहीं है, अपडेट अगर आपके मोबाइल में अपडेट है तो उसको भी अपडेट कर देना है। अब हम चेक करते हैं कि हमारा जो play store है वो सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं और एप्लीकेशनों को इंस्टॉल कर रहा है या नहीं। तो हम वही एप्लीकेशन को दोबारा इंस्टॉल करके देखते हैं। इंस्टॉल करते हैं।
देख सकते हो आप कि मेरे फ़ोन में अब ये एप्लीकेशन इंस्टॉल होने लग गई हैं, यानी कि अब जो एरर आ रहा था वो स्टोरेज और डेटा क्लीन के कारण आ रहा था। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल में इस एरर को फिक्स कर सकते हो। इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि ये एरर आता क्यों है, तो ये एरर आपके play store का ज़्यादा यूज़ होने के कारण आता है। अगर आप अपने मोबाइल में play store को ज़्यादा यूज़ करते हैं, एप्लीकेशनों को ज़्यादा इंस्टॉल करते हैं, तो इस कारण ये डेटा, जो ये डेटा है वो स्टोर हो जाता है, जो कि एप्लीकेशन को चलने में बाधा देता है। इस कारण ये एरर आ जाता है। अगर आपके पास ये एरर आता है तो इसी तरीके से आप अपने मोबाइल में इस एरर को फिक्स कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो रोज़ाना देखने के लिए।